ज्योतिष शास्त्र में घरों के नाम सोलह प्रकार के दिए गए हैं।
जी।
ये नाम घरों के दरवाजों के आधार पर ही डिपेंड होते हैं। जिस घर में जितना दरवाज़ा है उसका नाम उतना होता है।
हम्म।
और उसके लिए ज्योतिष शास्त्र में एक विधा निश्चित की गई है। पूरब दिशा का साला ध्रुवांक एक है, दक्षिण दिशा का दो है, पश्चिम दिशा का चार है और उत्तर दिशा का आठ है। ये सब जोड़ मिलाकर के पंद्रह होता है और इसमें एक साला ध्रुवांक जोड़ा जाता है तो सोलह होता है और सोलह नाम घरों के होते हैं।
जी। हम्म।
ध्रुवं च धान्यं च जयं च नंदन खरं च कांतं च मनोरमं च सुवक्त्र संज्ञम खल दुर्मुखम च खोडस नामम विजया विधानम। ये सोलह नाम जो है ज्योतिष शास्त्र में घरों के होते हैं।
जी।
जिस घर का दरवाज़ा सिर्फ़ पश्चिम दिशा में होता है, वह दरवाज़ा उसका, उस घर का नाम होता है खर।
हम्म। खर।
खर।
जी।
ये खर नाम अच्छा नहीं होता, इसका फल अच्छा नहीं होता।
हम्म। हम्म।
तो पश्चिम का दरवाज़ा जो खर होता है वो अच्छा नहीं होता। और इसी क्रम में किसी किसी घर में पश्चिम के दरवाजे के साथ साथ उस घर में उत्तर का भी दरवाज़ा होता है।
हम्म।
तो साला ध्रुवांक चार और आठ बारह जोड़ करके एक साला ध्रुवांक जोड़ेंगे तो तेरह हो गया, तो घर उग्र बन जाता है, तो वो और मतलब कि नाश के करीब पहुंचा देता है, चाहे जितना बड़ा जिम्मेदार हो।
जी। हम्म।
लेकिन अगर घर का दरवाज़ा पश्चिम और उत्तर दिशा में हो तो उसके अगली पीढ़ी के लिए वो कुछ शेष छोड़ के जाता नहीं है, सब उसी पीढ़ी में ख़त्म हो जाता है।
जी।
तो पश्चिम का दरवाज़ा अच्छा भी होता है, अच्छा तब होता है जब वो वास्तुराज बल्लभ के उस मतलब नियम के तहत बने, जिसमें ये कहा गया है कि नौ भागम गृहम कृत्वा पंचभागे तो दक्षिणे त्रिभागे उत्तरे प्रोक्तो यह वह निरसते सती।
हम्म।
मतलब अगर आप पश्चिम मुँह करके खड़े हो जाएं दरवाजे में और आपके दाहिने तरफ पांच हिस्सा दरवाजा, बाएं तरफ तीन हिस्सा दरवाजा और एक हिस्से में दरवाजा हो, तो वो घर शुभकारी होता है।
जी।
आज हम अपने दर्शकों को कंपास के माध्यम से, डिग्री के माध्यम से बताएंगे कि दरवाज़ा कहाँ और कैसे होना चाहिए जो पश्चिम दिशा में भी होकर के वरदान बन सकता है, और यदि गलती से दूसरे डायरेक्शन में बना तो वो दरवाज़ा आपके लिए अभिशाप भी बन सकता है।
हम्म।
इसलिए हम अपने सभी दर्शकों से कहेंगे कि मोबाइल उठाइए, गूगल पे जाइए और गूगल पे कंपास टाइप करिए। कंपास टाइप करेंगे तो कंपास ओपन हो जाएगा, इंस्टॉल कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा ये क्रिया एक मिनट की है। और उसके बाद अपने घर के मिडिल में, मध्य में बैठ करके कंपास को चालू कर लीजिए और तब देखिए अगर आपके घर का दरवाज़ा पश्चिम तरफ है तो वो कितने डिग्री पर है ये आपको पता चल जाएगा। उस हिसाब से जो हम कार्यक्रम करने जा रहे हैं आपको पता चलेगा कि आपका द्वार सही डायरेक्शन में है कि गलत डायरेक्शन में है, और गलत डायरेक्शन में है तो आपको क्या करना है, और सही डायरेक्शन में है तो अच्छी बात है। जय मां विंध्यवासिनी। देखो ऐसे है, 225 से 315 तक 225 से 315 तक, साउथ वेस्ट से लेकर के नॉर्थ वेस्ट तक 225 से 315 डिग्री के बीच ही आता है। वास्तु सिद्धांत के अनुसार अगर आपके डायरेक्शन कंपास की सुई पश्चिम दिशा की ओर मुख्य द्वार का संकेत कर रही है और सुई पश्चिम दिशा में 225 से 236 डिग्री पर आती है तो पश्चिम दिशा में इस डिग्री के मुख्य द्वार को पहला पद और पितृ के नाम से जाना जाता है। अब ये मैं क्या बता रहा हूं, आप समझ रहे हैं? मैंने इस पश्चिम दिशा के पूरे हिस्से को आठ भागों में डिवाइड किया, 90 अंश को आठ भागों में डिवाइड किया। साढ़े ग्यारह के हिसाब से अगर देखा जाए अनुमानतः तो आठ भाग बनेंगे और हर भाग में दरवाजा होने का अलग-अलग फल है। तो जैसे एकदम साउथ वेस्ट से जो अंतिम आठवां हिस्सा है वो पितृपद कहलाता है, प्रथम पद है पितृपद है। तो पश्चिम दिशा में कंपास में इस डिग्री में मुख्य द्वार होना शुभ नहीं माना जाता है। इस तरह का मुख्य द्वार दरिद्रता लाता है। घर में रहने वालों की आयु पर पश्चिम दिशा के पद एक का मुख्य द्वार नकारात्मक प्रभाव डालता है। ऐसे घरों में अकाल मृत्यु भी होती है और ऐसे घर का मुखिया हर समय परेशान और कर्ज से दबा रहता है। क्योंकि ये दूसरी भाषा में कहूं तो है, है तो ये साउथ वेस्ट ही है, ये साउथ वेस्ट है और साउथ वेस्ट में दरवाजा होना कतई कदापि अच्छा नहीं माना जाता है। तो 225 से 236 के बीच में यदि कंपास की सुई आपके दरवाजे की तरफ इशारा कर रही है तो इसका मतलब कि ये गेट गलत है। और अगर ऐसा है तो आज ही अगर आप अपने गेट के सामने, गेट के ऊपर एक पीले रंग की पाइप में एक त्रिशूल लगवा सकते हैं तो जरूर लगवा दें, इससे आपका दोष दूर हो जाएगा। जय मां विंध्यवासिनी। देखो दो बात है, पहले तो एक मोटा डायरेक्शन देख लो। अगर 225 से 315 के बीच में सुई इशारा कर रही है और उस दिशा में आपका दरवाजा है तो इसका मतलब कि आपका दरवाजा पश्चिम दिशा में है। अब पश्चिम दिशा में भी आठ भाग आपको करने हैं। कितने करने हैं? आठ। आठ पद निर्धारित करने हैं। और ये पद किधर से गिने जाएँगे भाई? साउथ वेस्ट से नॉर्थ वेस्ट की तरफ गिने जाएँगे। कैसे? क्लॉकवाइज, घड़ी की सुई जैसे चलती है ना, ऐसे इसको भी आपको चलाना है। तो आठ पद में से मैंने पहला पद के बारे में बता दिया, जिसका नाम पितृ और जिसका मतलब असर जो है बड़ा ही बुरा होता है। अब दूसरे पद की बात करूंगा। डायरेक्शन कंपास में जो आपके हाथ में है, अगर उसकी सुई आपके मुख्य द्वार की दिशा को पश्चिम तरफ इंगित कर रही है और पश्चिम दिशा में सुई 236 से दो सौ सैंतालीस डिग्री के बीच में है, तो इसे वास्तु सिद्धांत के अनुसार इसे वास्तु सिद्धांत के अनुसार पश्चिम दिशा का पद क्रमांक दो कहते हैं। पश्चिम दिशा में दूसरे पद का नाम द्वारका है। द्वारका, द्वारका नाम से जाना जाता है। इस दिशा में इस डिग्री का मुख्य द्वार फिजूल खर्ची और धन की बर्बादी का कारण बन सकता है। इस घर में रहने वाले लोगों के मन में हमेशा असुरक्षा की भावना रहती है, पारिवारिक संबंधों में तनाव रहता है और कामकाज में भी अस्थिरता की स्थिति रहने के कारण असंतोष रहता है। ऐसे घरों में रहने वालों को चाहिए कि अपने घर के ईशान कोण के छत पर केसरिया झंडा लगाएं और उसमें ओम का चिन्ह लगाएं। अगर हर समय ये झंडा नया ताज़ा रहे और हर समय ये बदला जाता रहे तो इस दोष में थोड़ी सी कमी आ जाती है और घर में रहने वाले लोगों को थोड़ी सी राहत मिल जाती है। घर के लोग धार्मिक हो जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं, जिसके कारण पूजा पाठ के सकारात्मक प्रभाव के कारण ये वास्तु दोष कमजोर पड़ जाता है। जय मां विंध्यवासिनी।
बारे में बताएं।
पद क्रमांक तीन,
तीन जी।
दक्षिण पश्चिम से शुरू होकर के तीसरा भाग। ये इसलिए इतना बता रहा हूं ताकि आपको कहीं कंफ्यूजन न रहे। आपके हाथ में डायरेक्शन कंपास है, अगर इसकी सुई जहां आपका दरवाजा है वहां जाकर के दो सौ सैंतालीस पॉइंट फाइव से दो सौ उनसठ डिग्री के बीच में है तो ये आपका दरवाजा पद क्रमांक तीन में होगा। तो पश्चिम दिशा में सुई दो सौ सैंतालीस पॉइंट फाइव से दो सौ उनसठ डिग्री पर अगर है तो इसे वास्तुशास्त्र के अनुसार पश्चिम दिशा का पद क्रमांक तीन कहेंगे। इसका नाम है सुग्रीव। क्या नाम है? सुग्रीव। इस दिशा में इस डिग्री का मुख्य द्वार मिला जुला फल देता है। इस दिशा में इस पद के मुख्य द्वार में मुख्य द्वार बनाया जा सकता है क्योंकि इस पद का मुख्य द्वार धन लाभ देता है, इससे संपन्नता आती है। लेकिन शुभ फल के साथ साथ यहाँ परेशानियां और नकारात्मकता का भी वास हो सकता है। मतलब ये हंड्रेड परसेंट केवल पॉजिटिव नहीं है, ये पॉजिटिव निगेटिव दोनों का मिश्रण है। लेकिन अगर दूसरी सही डायरेक्शन में नहीं मिल पा रहा है और यहाँ भी दरवाज़ा बनाना पड़े तो आप बना सकते हैं, ये ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है। हाँ, इस दरवाजे को बनाने के बाद एक बात का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए कि दरवाजे के ठीक ऊपर आपको भगवान विष्णु का कोई एक मंत्र लिख देना चाहिए, जैसे ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय, ओम अच्युताय नमः। तो इस तरह से कोई एक मंत्र लिखा रहे ताकि घर में प्रवेश करने वाला हर व्यक्ति उस मंत्र को अपने मन में सोचता हुआ, बोलता हुआ घर के अंदर प्रवेश करे तो घर की निगेटिविटी अपने आप दूर हो जाएगी। जय मां विंध्यवासिनी। देखिए, अब वही बात मेरी आ रही है नौ भागम गृहम कृत्वा वाली, क्योंकि अब हम पद क्रमांक चार की बात करेंगे ना, तो पद क्रमांक चार ही तो होता है उस हिसाब से।
जी।
पाँच अगर एक तरफ छूट रहा है, तीन एक तरफ छूट रहा है, नौ भाग हो रहे हैं, तो चौथा ही तो हुआ ना, लेफ्ट से राइट की ओर। तो डायरेक्शन कंपास की सुई अगर आपके मुख्य द्वार की दिशा पश्चिम की तरफ दिखा रही है और पश्चिम दिशा में दो सौ उनसठ से 270 डिग्री के बीच में आपका दरवाजा है, तो वास्तु सिद्धांत के अनुसार पश्चिम दिशा का ये पद क्रमांक चार का मुख्य द्वार माना जाएगा और पश्चिम दिशा में इस मुख्य द्वार को पुष्पदंत नाम से जाना जाएगा। इस दिशा में और इस डिग्री के बीच में अगर आपका मुख्य द्वार है तो आपके घर में पैसे की भरमार रहेगी, मकान में रहने वाले परिवार और संतान के लिए शुभकारी होगा। एक संतुलित जीवन जीने के लिए पश्चिम दिशा का पद क्रमांक चार का मुख्य द्वार बेहद शुभ माना जाता है। अगर घर के अंदर किचन सही नहीं है, पूजा का डायरेक्शन सही नहीं है, सिंक सही जगह पे नहीं लगी है, फ्रिज गलत डायरेक्शन में है, तो भी अगर मुख्य द्वार सही डायरेक्शन में है तो काफ़ी कुछ दोष दूर हो जाते हैं केवल मुख्य द्वार के ठीक होने से। मुख्य द्वार के ठीक होने से घर में पॉजिटिव एनर्जी अपने आप आती है और घर का मुख्य द्वार खराब होने से निगेटिविटी भी अपने आप बढ़ती है। इसलिए घर रोज नहीं बनता है। घर को बनाते समय जरूर किसी वास्तु एक्सपर्ट से परामर्श लेनी चाहिए। और देखिए, ऐसा है कि हमारे यहाँ एक स्कूटी लेना होगा तब तो लोग फोन करेंगे कि पंडित जी मुहूर्त बता दीजिए, स्कूटी कब खरीदें। एक अगर फ्रिज भी लानी है तो उसके लिए भी मुहूर्त चाहिए। तो भाई, अगर स्कूटी खरीदने के लिए आपको मुहूर्त चाहिए तो संतान उत्पत्ति के लिए आपको मुहूर्त क्यों नहीं चाहिए, जो आपके भविष्य का निर्धारण करेगा।
या फिर आप अपना घर बनाते समय वास्तु के अनुसार उसकी व्यवस्था हो, ये क्यों नहीं चाहिए? क्यों इंजीनियर के नक्शे पर, आर्किटेक्ट के नक्शे पर आप विश्वास करके उसी घर को ले लेते हैं? आप थोड़ा सा ध्यान दे करके देखिएगा कि वास्तुशास्त्र का कितना असर होता है। गलत डायरेक्टर, डायरेक्शन के वास्तुशास्त्र के जगह पे रहने वाले बड़े-बड़े योग्य व्यक्ति भी हताश और निराश रहते हैं, और सही डायरेक्शन जिस घर का है उस घर में रहने वाले अयोग्य लोग भी सफलता की सीढ़ियों पर, बुलंदी की सीढ़ियों पर चढ़ते हैं। ये वास्तु है जो अर्श से फर्श पर पहुंचा सकता है और ये वास्तु ही आपको फर्श से अर्श पर भी पहुंचा सकता है। इसलिए प्रकृति के अनुकूल व्यवस्था के अनुसार अगर आप अपने जीवन को जीना शुरू करेंगे तो जीवन सहज और आसान हो जाएगा। जीवन को पहेली मत बनाइए, जीवन को उलझाइए मत, जीवन को इतना सरल रखिए कि आपके सानिध्य में रहने वाले किसी व्यक्ति को आपको समझने में एक मिनट का समय न गंवाना पड़े। भगवान राम भी कहते हैं, नवम सरल सब सन छलहीना, मम भरोस ही हरस न दीना। सरलता बहुत बड़ी बात है। गीता में दैवी संपदा के लोगों के लिए भगवान कृष्ण ने कहा है, स्वाध्याय तप आर्जवम। आर्जव कहते हैं सरलता को। जीवन सरल होना चाहिए, उलझा हुआ नहीं होना चाहिए। तो मेरे कहने का मतलब है, जीवन तब नहीं उलझेगा जब घर का वास्तु सुलझेगा, और जब घर का वास्तु सुलझेगा तो निसंदेह आपको सफलता मिलेगी। जय मां विंध्यवासिनी।
कंपास में अगर आपका मुख्य द्वार पश्चिम दिशा में 270 से 281 डिग्री पर दिखा रहा है तो ऐसी दिशा वाला मकान आपको सफल बनाएगा या असफल? पंडित जी इसके बारे में बताएँ।
अब चलिए भाई, द्वार क्रमांक ये हो गया पांच, पांचवा हिस्सा साउथ वेस्ट से चार भाग खत्म हुआ। अब पांचवें की चर्चा कर रहा हूं। डायरेक्शन कंपास की सुई अगर मुख्य द्वार पश्चिम की दिशा की तरफ दिखा रही है और उसमें 270 से 281 डिग्री के बीच में आपका दरवाजा बना हुआ है, तो वास्तु सिद्धांत के अनुसार ये पद पांचवा है। पश्चिम दिशा में ये पद पांच जो है इसको वरुण नाम से जाना जाता है। इस दिशा में इस डिग्री का मुख्य द्वार घर में रहने वालों को हर काम में निपुण बनाता है, लेकिन ऐसे घर में रहने वाले जरूरत से ज़्यादा एम्बिशियस, महत्वाकांक्षी होते हैं और जो तनाव का कारण बनता है।
ऐसे लोग रिश्तों पर कम और काम पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। लेकिन पश्चिम दिशा के पद पाँच में मुख्य द्वार हो तो घर में रहने वाले संपन्न और समृद्धशाली होते हैं। देखिए, ऐसा है ना कि जब कभी हम कोई बहुत बड़ा लक्ष्य अपना बना लेते हैं और उस किसी कारण से उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती है, तो गीता में लिखा हुआ है, ध्यायतो विषय पुंसः संघस्तेषुपजायते, संघात संजायते कामः कामः क्रोधोभिजायते, क्रोधात भवत सम्मोहम सम्मोहात स्मृति विभ्रम, स्मृति भ्रंशात बुद्धिनाशो बुद्धिनाशात प्रणश्यति। जब किसी चीज का इतना गंभीर चिंतन हो जाए कि वो मिलना मेरे लिए आवश्यक है और वो ना मिले, तब उसमें क्रोध आता है और क्रोध से स्मरण शक्ति का नाश होता है और उससे बुद्धि नष्ट होती है, और जब बुद्धि नष्ट होती है तो व्यक्ति आत्महत्या तक के लिए मजबूर हो जाता है। तो कहने का मतलब यह है, प्रभु से आप ये कामना करें कि आपको वो कर्म करने की सामर्थ्य दें, फल की बात मत करिए। प्रभु से ये प्रार्थना करिए कि हे प्रभु, एक क्षण के लिए भी मैं खाली न रहूं, हर समय मुझे व्यस्त रखिए और मस्त रखिए, बाकी परिणाम आप चाहे जैसा दीजिए। जो लोग कर्म करने का आशीर्वाद प्रभु से मांगते हैं उनके जीवन में संपन्नता दासी बनकर के आ जाती है। तो इसलिए सिर्फ कर्म करिए, फल को देख करके खुश और दुखी मत होइए, क्योंकि कर्म ईश्वर के अधीन नहीं, आपके अधीन है और फल ईश्वर के अधीन है। तो ईश्वर की जो इच्छा होगी वो आपको देंगे, उसी में आपको खुश रहना चाहिए और प्रसन्न रहना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।